Hello friend, welcome to my channel. आज हम कैप्सिकम की एकदम नई रेसिपी तैयार करने जा रहे हैं। तो ये कैसे बनती है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का कैप्सिकम, जिसे हम बारीक ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो मोटी वाली भी ग्रेटर से भी इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि बारीक वाला यूज़ करें। तो यहाँ पे मैंने सारे कैप्सिकम को अच्छे से ग्रेट कर लिया है और इसे हम साइड में रख देंगे। इसके बाद हमें चाहिए होगा मटर। यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप फ्रोज़न मटर। अगर आपके पास फ्रोज़न मटर नहीं है या आप यूज़ नहीं करना चाहते तो इसे स्किप कर सकते हैं और इसकी जगह सिर्फ अनियन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैंने ग्राइंडर जार में डाल के अच्छे से क्रश कर लिया। ये बहुत ज़्यादा ना मोटी है ना बहुत ज़्यादा महीन है, मीडियम साइज़ की है। तो इसे हम कैप्सिकम के साथ ही इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, जो इस तरह से मैंने बारीक कट कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा हरी मिर्च बारीक कटी हुई, और इसकी क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता, थोड़ा डालेंगे जीरा पाउडर आधा छोटी चम्मच, और डालेंगे हम हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, मिर्ची डालेंगे लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, नमक आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। साथ में डालेंगे अजवाइन। अब इसके बाद हम इसके बाइंड करने के लिए हम इसमें डालेंगे बेसन। तो यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच बेसन ऐड कर रही हूँ। पहले इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और अगर हमें ज़रूरत होगी तो इसे हम और ऐड कर लेंगे बेसन को। तो पहले हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो यहाँ पे मैं दो चम्मच और बेसन ऐड कर लूँगी और सारे सारी चीज़ों को बेसन के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसे हम तल लेंगे। तो यहाँ पे पैन में मैंने पहले ही से तेल गरम करके रखा है, तो इसकी हम छोटी-छोटी पकौड़ियाँ तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हम एक-एक करके तेल में पकौड़ियाँ डालेंगे और दोनों साइड गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तो इन्हें हम एक प्लेट में निकाल के साइड में रख देंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा बटर डालेंगे, जिससे इस सब्ज़ी का टेस्ट और अच्छा बढ़ जाएगा, तो इसलिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी जीरा, साबुत जीरा ऐड करेंगे। कुछ सेकंड तक इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैं इस तरह से इस तरह से कट किया हुआ मैं हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो बारीक भी काट सकके डाल सकते हैं।
इसे हम कुछ सेकंड तक इसे फ्राई करने के बाद इसमें हम डालेंगे एक बड़े साइज़ का अनियन, इस तरह से चॉप किया हुआ मोटा डाल लेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से धनिया पत्ता, इसे भी हम कुछ सेकंड तक चलाएंगे। थोड़े से डालेंगे कसूरी मेथी। इन दोनों को पहले डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। इसे हम कुछ सेकंड फ्राई करने के बाद इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पर टमाटर का प्यूरी बना के रखा था, उसे हम ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। देखिए टमाटर हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ आधे छोटी चम्मच अदरक, आधे छोटी चम्मच लहसुन का पेस्ट, साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद हम ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे इस सब्ज़ी का जो कलर होगा बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद हम डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक और सारे मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये तेल रिलीज़ ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मसाले अच्छे से पक चुके हैं और साइड साइड से तेल भी निकल चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। और इस सब्ज़ी को और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैं थोड़े से पनीर ऐड कर रही हूँ, इस तरह से क्रम्बल करके। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और इन्हें भी हम कुछ सेकंड तक पका लेंगे। अब इसके बाद जब मसाले अच्छे से भुन जाएं तो आप ग्रेवी के हिसाब से कि आपको कैसी ग्रेवी रखनी है, थिक रखनी है या पतली रखनी है, आप उसी हिसाब से इसमें पानी डालें। तो यहाँ पे मैं लगभग आधा कप पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसे हम अच्छे से बॉयल होने देते हैं। जब इसमें एक बॉयल आने लगे तब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी चीनी, इससे और अच्छा टेस्ट आएगा। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाए तो उसमें हम एक एक करके हमने जो पकौड़ियाँ बनाई थी इसमें हम ऐड कर देंगे। और इसे हमें कुछ ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, क्योंकि पकौड़ियाँ अगर ग्रेवी में ज़्यादा पकेंगी तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे और बिल्कुल वो अच्छे नहीं लगेंगे। ऊपर से हम डालेंगे कटे हुए हरी मिर्च और धनिया पत्ता। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग दो मिनट तक इसे अच्छे से ढक के पका लेंगे। और ये देखिए हमारा जो कैप्सिकम की जो सब्ज़ी है बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में BELL ICON को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे हर वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तब तक के लिए बाय बाय।